Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar Mein के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि अक्का साहेब ने रखवाई भोसले निवास में महालक्ष्मी की बड़ी पूजा तो वहीं पूजा के लिए सभी ने लिया नया अवतार और जिसे देखकर उड़े ईशान के होश। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अक्का साहेब ईशान और सभी को पूजा में बैठने के लिए कहेंगी तो वहीं सभी अक्का साहेब से साफ साफ इनकार कर देगी कि मैं नहीं बैठने वाली किसी पूजा में, क्योंकि आप जब मुझे अपनी घर की बहू मानती ही नहीं हो तो ये दिखावा किस लिए। जहां अक्का साहेब सभी से तो कुछ नहीं कहेंगी, लेकिन वो अश्मिता पर गुस्सा दिखाते हुए ये कहते हुए नजर आने वाली है कि कोई तो समझाए इन दोनों को, इन्हें पता नहीं है कि इस पूजा का क्या महत्व है। अभी अभी मेरे बेटे की जान पर इतना बड़ा खतरा आया था, दोबारा ज़िंदगी मिली है उसे। मैं नहीं चाहती कि ईशान पर फिर कोई बड़ी मुसीबत आए। अश्मिता, अब तू ही जा उस लड़की के पास और उसे समझा और मना के पूजा में बैठने के लिए ले आ। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अक्का साहिब के कहने पर अश्मिता जाएगी सभी के पास और उसे समझाने की कोशिश करेगी और ये कहते हुए नजर आने वाली है कि सभी बड़ा, मैंने देखा था जब ईशान हॉस्पिटल में था तो तेरी क्या हालत थी, तूने उसके लिए पूजा भी की थी, तो बाड़ा ये पूजा भी सुहाग की रक्षा के लिए ही की जाती है। तो वहीं अश्मिता के समझाने पर सभी समझ जाएगी और कहते हुए नजर आने वाली है कि अगर मेरे पूजा करने से ईशान सर सुरक्षित रहते हैं तो मैं ये पूजा उनकी सलामती के लिए ज़रूर करूंगी, क्योंकि ईशान सर की मुझ पे बहुत सारे एहसान हैं। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अस्मिता खुश हो जाएगी और सभी को देने वाली है साड़ी और श्रृंगार का पूरा सामान और कहते हुए नजर आने वाली है कि मैं जानती थी बाड़ा तेरे दिल तेरा दिल कितना अच्छा है, अब तू अच्छे से तैयार होके पूजा के लिए नीचे आ जाना। तो वहीं ईशान भी अक्का साहेब के कहने पर तैयार होके पूजा के लिए नीचे आ जाएगा और सभी के आने का इंतज़ार कर रहा होगा और सोच रहा होगा कि पता नहीं सभी आएगी या नहीं, कि इतने में अश्मिता खुश होके कहने वाली है कि ले लो सभी तो आ भी गई। जहां ईशान जैसे ही पलट के सभी की तरफ देखेगा तो वो उसे सभी को देखता ही रह जाएगा, क्योंकि सभी ने महाराष्ट्रियन लुक में साड़ी पहनी होगी और पूरा का पूरा सोलह श्रृंगार कर रखा होगा और वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और प्यारी लग रही होगी। तो वहीं दोस्तों ईशान के दिल में जगने वाली है सभी के लिए फीलिंग्स। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।